हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं इंडियन फूड्स के बारे में। इंडियन फूड्स इंडिया में जितने स्टेट हैं और उतनी ही उनसे कहीं ज़्यादा यहाँ के फूड आइटम्स हैं। Food item approximate four thousand Indian recipes हैं, जो कि लगभग हर स्टेट में अलग अलग तरीके से उसे बनाया जाता है और उसकी अलग अलग वेराइटी होती है। तो आज हम जानने वाले हैं यही इंडियन रेसिपीज़ के बारे में। तो जी हाँ फ्रेंड्स, ये पंजाब है, आप देख सकते हो पिक्चर से आपको पंजाब का ये अमृतसर में गोल्डन टेंपल जो है इसकी पिक्चर है। तो आप क्या आप जानते हो पंजाब के जो पंजाब की स्पेशल रेसिपी क्या है? जी हाँ फ्रेंड्स, पंजाब की स्पेशल रेसिपी जो है, जो ट्रेडिशनल रेसिपी भी जिसे कह सकते हैं, वो मक्के की रोटी देन सरसों का साग है। ये यहाँ का ट्रेडिशनल रेसिपी है और ये मक्के की जो स्पेशलिटी है ये पंजाब का, तो ये है वहाँ का मेन। ऐसे तो सारे स्टेट में जितने भी स्टेट में हैं वहाँ हर तरह के व्यंजन बनाए जाते हैं। जितनी तरह की भी रेसिपीज़ हैं वो अलग अलग तरीके से लगभग हर स्टेट में बनाया जाता है, लेकिन हर स्टेट की कुछ एक जो रेसिपीज़ है वो स्पेशली वहाँ पर फेमस है। तो वैसे ही पंजाब का ये स्पेशल है मक्के की रोटी देन सरसों का साग। अब हम आते हैं बिहार। बिहार तो यूँ तो रेसिपी की यहाँ बहुत सारी रेसिपियाँ हैं, लेकिन यहाँ भी एक रेसिपी ऐसी है जो यहाँ की फेमस रेसिपी है। यस, इस रेसिपी के लिए ये बिहार जो है फेमस है। तो वो रेसिपी है आपको लिट्टी चोखा। तो लिट्टी चोखा जो है वो यहाँ की स्पेशली है। कहीं भी आप कितनी भी कितनी भी तरह की ये खा लो, मतलब लिट्टी, बट बिहार का जो है वो फेमस है। वो स्पेशली वहाँ पे जो है अलग ही तरीके से बनाई जाती है और यहाँ जैसा टेस्ट बहुत कम ही मिलता है। तो ये है बिहार की फेमस रेसिपी। देन इसके साथ धनिया पत्ती की चटनी, घी, ये जो है इस लिट्टी की स्पेशलिटी है। अब हम बात करते हैं महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र में भी हर तरह के, लगभग हर स्टेट में आप देखो तो हर आ, मतलब रिलीजन्स के लोग रहते हैं, हर कास्ट के लोग रहते हैं। तो जितनी तरह के लोग रहते हैं उतनी तरह की रेसिपी तो आप श्योर ही देखोगे कि वहाँ बनती है, बट कोई एक रेसिपी जो है वहाँ फेमस होती है जो उस जैसा आपको दूसरे जगह नहीं मिलेगा। तो वैसे ही महाराष्ट्र की जो रेसिपी है वो फेमस है।
महाराष्ट्र का कल्चर जो है वो फ़ेमस है। तो हम देखते हैं ये इसकी महाराष्ट्र का जो फ़ूड रेसिपी है, कौन सा जो है वो फ़ेमस है। तो यहाँ का फ़ेमस जो है वो पाव भाजी है। आप पाव भाजी कितनी भी खा लो, लेकिन यहाँ के जो बनाने का तरीका है और यहाँ के जो टेस्ट है, वो आपको शायद कहीं ना मिले। आप जितनी भी उसमें इंग्रेडिएंट्स डाल दोगे, बट जो टेस्ट वहाँ मिलेगा वो आपको दूसरे जगह कहीं नहीं मिलेगा। तो यहाँ की ये स्पेशलिटी है। ऐसे तो महाराष्ट्र में भी सारे जितने भी धर्म के लोग हैं, जितने भी जाति के लोग हैं और जितने भी स्टेट के लोग हैं, वो हर स्टेट के लोग यहाँ बसे हुए हैं। फिर भी आपको यहाँ की स्पेशलिटी ये पाव भाजी ही है। और यहाँ जो है रेसिपी तो बहुत सारे हैं, जितने वो जो स्टेट के जितने भी व्यक्ति यहाँ के रहते हैं, उन सारे आपको रेसिपीज़ मिलेंगे, लेकिन स्पेशली जो है वो पाव भाजी यहाँ का फ़ेमस है। अब हम आते हैं उत्तर प्रदेश में। तो उत्तर प्रदेश में भी सारे जो है स्टेट से लोग आए हैं, रहते हैं और यहाँ भी सारी रेसिपीज़ आपको मिलेगी। जितने भी डिफरेंट टाइप की वैरायटीज़ हैं, जिन then food speciality recipes हैं, सारे कुछ मिलेगा। लेकिन यहाँ की स्पेशलिटी जो है वो क्या है, क्या आप जानते हो? अगर आप जानते हो तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताएँ कि हाँ मुझे पता है कि वहाँ की स्पेशलिटी क्या है। तो यहाँ की जो स्पेशलिटीज़ है वो है टुडे कबाब वेस्ट। टुडे कबाब जो है वो यहाँ की स्पेशल डिश है। अब हम आते हैं मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश के का जो स्पेशल डिश है वो है, आप देख सकते हो इतने सारे वैरायटीज़ जो हैं यहाँ बहुत ही टेस्टी एंड स्पेशली बनाए जाते हैं। तो मध्य प्रदेश का स्पेशल जो डिश है दाल बाफला है, फिर दाल बाटी है, फिर पोहा, देन जलेबी। तो आप देख सकते हो इन सारे इंग्रेडिएंट्स को और इन सारी रेसिपीज़ को जो डिश है आप देख सकते हो पोहा, जलेबी, देन दाल बाफला, फिर दही दाल बाटी, ये सारे जो है वो यहाँ की स्पेशल डिश है और बहुत ही तरीके से और बहुत ही टेस्टी बनाई जाती है। अब हम आते हैं उत्तराखंड। उत्तराखंड में की स्पेशल जो डिश है वो क्या है? तो उत्तराखंड की स्पेशल रेसिपी जो है, स्पेशल डिश जो है वो है आपको दाल रोटी, यहाँ की फेवरेट है। और अलग अलग वैरायटीज़ की दाल बनाई जाती है यहाँ पे, जो कि ख़ास तरह के आटे की बनी रोटियाँ भी रहती है। रोटी भी सिंपल आटे की नहीं रहती है, वो मिक्स बहुत सारे जो ग्रेन आते हैं उसका उनका मिक्स जो है वो करके आटा उससे तैयार किया जाता है और उसकी बनी रोटियाँ यहाँ फ़ेमस हैं। देन फानू दाल, ये भी है वहाँ का फ़ेमस। दाल जो बनाई जाती है वो फानू दाल जो होता है कि स्पेशल तरीके का दाल है, उसकी बनाई जाती है। और एक स्पेशली है आपको कंडाली साग। ये जो साग देख रहे हो, ये कंडाली साग है, जो कि यहाँ स्पेशली यही आपको टेस्टी और बहुत ही सुपर रेसिपी मिलेगी आपको डिश मिलेगी, जो कि अपने आप में स्पेशल है और आपको बाकी कहीं जगह इसके टेस्ट के अकॉर्डिंग नहीं मिलेगी। तो यहाँ का कंडाली साग जो है वो बहुत ही फ़ेमस है। अब हम आते हैं पश्चिम बंगाल में। तो पश्चिम बंगाल की स्पेशल रेसिपी, स्पेशल डिश जो है वो आपको अब बताते हैं। तो यहाँ का स्पेशल डिश है झींगे आलू पोस्ते की गिटकी, तुरई का साग जो होता है वो, ठीक है, तुरई का साग। देन आपको मिलता है यहाँ पे तुरई के आलू खसखस की डिश, ये सारी चीज़ें यहाँ ज़्यादा मिलती है और जिसे आप रोटी चावल के साथ बहुत ही टेस्ट से खा सकते हो। तो झींगे का जो आलू पोस्ते वाली सब्ज़ी है, ये यहाँ की फेमस रेसिपी है। और कोशा मंगसो, ये जो है यहाँ का स्पेशल फूड आइटम है। अब हम आते हैं असम। असम की का जो है स्पेशल डिश क्या है? तो ये है आपकी असम की का डिश, जिसमें आता है लुच्ची पूरी, फिर आता है निकाल लड्डू, उसके बाद आता है सूजीर पिठा, उसके आता है मसूर बार, फिर आता है खार, जो कि खार जो है यहाँ का सबसे फेमस है। खार असम की तरह आपको कहीं नहीं मिलेगा, जो कि चावल से बनाया जाता है और ये खार यहाँ का फेमस है। टिकिया और खार, ये जो है वो बहुत ही टेस्टी यहाँ का रहता है। ये आप देख सकते हो इस तरह का बना रहता है, बेसन और राइस के साथ मिला के इसे तैयार किया जाता है। तो यहाँ की स्पेशलिटी है यही खार है। बाकी सारे ये सब भी आइटम यहाँ फेमस हैं, बट खार सबसे ज़्यादा। फिर होता है खार दाल, दाल भी इस तरह इसकी बनाई जाती है। देन होता है गीला पीठा, गीला जो गीला होता है मतलब लिक्विड, इसमें मतलब एक रस की तरह जैसे रसगुल्ला वगैरह रहते हैं उस तरह से बनाई जाती है, ठीक है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं, इतने सारे जो डिश हैं, ये यहाँ की स्पेशलिटी है। नेक्स्ट आता है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश जैसे जो जितना ही यहाँ की मतलब एटमॉस्फेयर यहाँ का अच्छा है, यहाँ का सुंदरता अच्छी है, यहाँ घूमने फिरने की जगह अच्छी अच्छी है, उतना ही यह खाने के लिए भी फेमस है। खाने में यहाँ पर हर तरह की वैरायटी आपको मिल जाएगी, लेकिन यहाँ की स्पेशलिटी जो है वो है धाम। ये जो है स्पेशल तरीके का एक डिश है, जिसमें कि आपको आप देख सकते हो चावल, देन साग रहता है और इसमें तुरई की की भुजिया टाइप की एक सब्ज़ी बनाई रहती है। तो ये पूरा जो डिश है, आप देख सकते हो, ये थार रहता है। ये जो धाम, ये बहुत यहाँ का फ़ेमस है। और इस, ये यहाँ जैसा आपको कहीं नहीं मिलेगा। इस देखने में आपको नॉर्मली आइटम ही है, लेकिन ये टेस्ट जो है इसका, वो अपने आप में स्पेशल है। नेक्स्ट हम आते हैं गुजरात। गुजरात जो कि आप जानते हो, गुजरात अपने आप में सबसे पहले तो ये जो स्टैचू ऑफ़ यूनिटी बना है, इसके लिए तो फ़ेमस है ही। और तरह तरह के यहाँ पे जो कल्चरल जो है, वो भी बहुत यहाँ के स्पेशल है। लेकिन सबसे ख़ास जो यहाँ का है डिश, वो है ढोकला। ढोकला जो है यहाँ का फ़ेमस है। ढोकला देन आता है आपको ये जलेबी जो है, फिर खमन ढोकला, ये सारे आइटम हैं। देन सबसे इम्पोर्टेंट की आपको आता है थेपला। थेपला जो है यहाँ का फ़ेमस है, जो कि बहुत ही टेस्टी रहता है और इसमें अलग अलग तरह के बनाए जाते हैं। जैसे कि मेथी डाल के, देन पालक डाल के, देन सिर्फ़ नम, नमकीन पराठे टाइप की बनाई जाती है। तो अलग अलग तरीके से ये थेपला यहाँ पर फ़ेमस है और यहाँ का ये फ़ेमस तो है ही और इसका टेस्ट भी अपने आप में स्पेशल है। नेक्स्ट हम आते हैं केरल। केरल तो बहुत ही अच्छा जगह तो है ही, आपके लिए एक टूरिस्ट प्लेस की तरह तो ये है ही। साथ ही यहाँ का जो फ़ूड है, वो भी फ़ूड डिश भी जो है, वो भी अपने आप में बहुत ही लज़ीज़ है, जो कि बाकी कहीं आपको नहीं मिलेगा। ये आपको केरल की थाली इस तरह के मिलेगा आपको और सबसे लज़ीज़ यहाँ का रहता है अप्पम। अप्पम जो है वो गोल गोल चावल से बनाया जाता है और उसमें सारे ग्रीन वेजिटेबल्स जो है वो मिक्स करके बनाए जाते हैं। तो बाकी सभी जगह आपको मिलते ही हैं अप्पम, आप भी बनाते हो, अप्पम पैन भी आते हैं इसके लिए स्पेशली। तो इस तरह से ये अप्पम तैयार किए जाते हैं। स्पेशल डिश में ये सारे स्पेशल है, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट है अप्पम। नेक्स्ट हमारा आता है मेघालय। मेघालय भी बहुत ही अच्छा जगह है और बहुत ही टूरिस्ट प्लेस, टूरिस्ट के लिए तो बहुत ही अच्छा है और यहाँ टूरिस्ट प्लेस तो बहुत सारे हैं देखने को। और साथ ही यहाँ पहाड़ी जगह है तो यहाँ पे और इसलिए आपको सारे इंग्रेडिएंट्स जो है इसी तरह के मिलेंगे, यहाँ के जो लोकल की तरह मिलेंगे। लेकिन यहाँ की सबसे स्पेशल जो है वो आता है जादो। जादो डिश जो है यहाँ का फ़ेमस है। ये है आपका जादो डिश जो कि आपको के इसका मेघालय का बहुत ही लज़ीज़ बनता है।
नेक्स्ट आता है त्रिपुरा। त्रिपुरा त्रिपुरा का आप देख सकते हो यहाँ का कल्चरल जो है वो भी अपने आप में ख़ास होता है। यहाँ का गेटअप भी अपने आप में अलग होता है। अब आते हैं इसके डिश पे, यहाँ की स्पेशल डिश है आपको चखवी। चखवी जो है यहाँ का स्पेशल डिश है, जो कि चावल को जिस तरह से आप बिरयानी बनाते हो ना, उसी तरह की होती है चखवी भी। लेकिन इसमें जो है वो नॉन वेज वगैरह भी डाल के बहुत ही लजीज तरीके से इसको बनाया जाता है और ये यहाँ की स्पेशल डिश है। अब आता है आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश का आप देख सकते हो यहाँ के जो इम्पोर्टेंट जो प्लेसेस हैं उसके बारे में, देन यहाँ का जो कल्चरल प्रोग्राम्स वगैरह ये सब देख रहे हो। लेकिन यहाँ का डिश जो है वो भी यहाँ से अलग है। यहाँ का स्पेशल डिश जो है वो आता है आपको पटरे कुल्लू। पटरे कुल्लू जो है ये यहाँ का फेमस डिश है, जो कि आप अरबी के जो पत्ते आते हैं उसे आप बेसन लगा के जो पार्ट पार्ट बना के उसे फ्राई करते हो, उसी तरह का ये भी डिश है, जो कि यहाँ की सबसे स्पेशल डिश है पठे, जिसका नाम है पठेरू पठरे कुल्लू। ओके, पठरे कुल्लू जो है यहाँ का स्पेशल डिश है। नेक्स्ट हम आते हैं मणिपुर में। तो मणिपुर का फेमस डिश क्या है? तो मणिपुर का स्पेशल डिश जो है उसका नाम है आपको इरोम्बा। इरोम्बा जो है यहाँ का फेमस डिश है और ये आपको कई तरीके के से बनाई जाती है, जैसे कि आपको देख सकते हो इसे बनाने के लिए ये इन सारी चीज़ों का यूज़ होता है। देन ये अपने आप में स्पेशल डिश है यहाँ का। नेक्स्ट नागालैंड। नागालैंड जो है, नागालैंड में भी खाने के हर तरह के रेसिपीज़ डिश जो है मिलते हैं, लेकिन यहाँ की स्पेशली जो डिश है वो है बाम्बू शॉट्स। बाम्बू शॉट्स जो है वो यहाँ की स्पेशल डिश है, जो आपको कहीं और पर अच्छी नहीं मिलेगी। यहाँ आप देख सकते हो कि किस तरीके का आपको दिख रहा है कि बॉम्बू टाइप का बना हुआ है, बॉम्बे मतलब लकड़ी भी डाली हुई है, जो जिस वेजिटेबल से इसे तैयार किया गया है, उसकी जो डंडी है उसे भी तोड़ के इसमें डाला गया है और ये देखने से ही आपको बहुत ही लजीज दिख रहा है। तो इसका नाम है बाम्बू शॉट्स। तो इस तरह से हमारे देश में जितने स्टेट हैं और जितने स्टेट के अंदर जितने भी छोटे छोटे जो हैं वो राज्य हैं जो है, उसके हर एक क्षेत्र में अलग अलग तरह के लोग रहते हैं अलग अलग तरह की वेराइटियाँ मिलेगी, खाने के डिश मिलेंगे और अपने आप में स्पेशल हैं। तो इस तरह से भारत जितना ही विशाल देश है, जितनी इसकी जनसंख्या है, जितनी धर्म के लोग रहते हैं, जितनी जाति के लोग रहते हैं, उन सब का मिश्रण यहाँ के डिश में आपको मिलेगा। आप जिस डिश का भी जिस स्टेट में भी जाते हो और वहाँ की डिश या मतलब आप टेस्ट करते हो तो आपको उसके अकॉर्डिंग वहाँ का आपको समझ में आ जाएगा कि आप कहाँ पर हो और यहाँ के लोग किस तरह के खान पान का शौकीन है, किस तरह के खान पान के यहाँ के लोग शौकीन हैं। तो कहीं पर तो यहाँ की जो क्लाइमेट है उसके अकॉर्डिंग यहाँ का फूड आइटम रहता है, रेसिपीज़ वहाँ की रहती है। कहीं पर यहाँ के रहन सहन के लोग के चलते होती है। तो इस तरह से हर जगह का अलग अलग डिश है और अलग अलग स्पेशलिटी है उन डिश की। तो इस तरह से हमने बहुत सारे states के जो स्पेशल डिश है उसके बारे में इस वीडियो में जाना है। नेक्स्ट वीडियो में हम ऐसी ही इंटरेस्टिंग चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो इस तरह से आप मेरे वीडियो को देखें तो उसे लाइक करना, शेयर करना ना भूलें और चैनल के बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इससे क्या होगा कि मेरे जितने भी नए वीडियो आएंगे वो आप तक पहुंचेंगे और आपको इन्फॉ उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जिससे कि आप उसे अच्छी तरह से देख सकते हो। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स को, अपने फैमिलीज़ को ये आप शेयर ज़रूर करो ताकि वो भी इस सब की चीज़ों के बारे में जान सके। Thanks for watching this video.